प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं एस्ट्रो तक की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है रविवार का, तारीख है 11 जून 2023, आषाढ़ कृष्ण अष्टमी पर चंद्रमा कुंभ राशि और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 6, शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ दिशा रहेगी अग्नेय, राहु काल रहेगा शाम को 4:30 बजे से शाम को 6 बजे तक। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा दोपहर को दो बजकर बत्तीस मिनट से लेकर के अगले दिन सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह दस बजकर उन्नीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट तक। विशेष क्या है, कनक दुर्गा पूजन है। कनक का मतलब सोना। रविवार का दिन, अष्टमी तिथि और ऐसे में पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में देवी कनक दुर्गा के पूजन का विशेष विधान है। और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी माता कनक दुर्गा से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे हर काम में आपको सफलता कैसे मिलेगी, उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, नए कारोबारी सौदों से लाभ होगा, समय का दुरुपयोग करने से बचें, फंसा हुआ धन वापस मिलेगा, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, वाद विवाद से बचें। उपाय ये करें कि किसी गरीब कन्या को गुड़ दान करें, शुभ अंक 6 रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। दोस्तों के साथ में तालमेल बढ़ेगा, व्यवसाय प्रगति के योग हैं, बड़े धन लाभ के योग हैं, परिजनों से सहयोग मिलेगा, नई चीज़ें सीखने का प्रयास करेंगे। उपाय ये करें कि पूजा घर में अशोक का पत्ता चढ़ाएं, शुभ अंक 3 रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। कारोबार में समस्याएं आएंगी, संतान के सेहत की चिंता रहेगी, जरूरी काम सफल होंगे, सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, विवाद सुलझाने में सफल रहेंगे। उपाय ये करें कि गेहूं के दाने कर्पूर से जला दें, शुभ अंक 2 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कारोबार में इच्छित सफलता मिलेगी, दाम्पत्य सुखद रहेगा, पारिवारिक जीवन शानदार रहेगा, अपने क्रोध पर काबू रखें, खास काम निपटाने के मौके मिलेंगे। उपाय यह करें कि तांबे के लोटे से सूर्य को अर्घ दें, शुभ अंक 8 रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। कारोबारी लाभ के मौके मिलेंगे, सामाजिक महत्व बढ़ेगा, जीवन में सुख समृद्धि बढ़ेगी, समझदारी से लिए गए फैसले लाभ देंगे। प्रतिस्पर्धियों से सतर्क रहें। उपाय ये करें कि मस्तक पर कुमकुम से तिलक करें, शुभ अंक 7 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। कारोबार में बदलाव लाएंगे, कला के कार्यों में रुचि बढ़ेगी, कारोबार में नए मौके मिलेंगे, अचानक लाभ के योग हैं, कुंवारों को विवाह प्रस्ताव मिलेगा। उपाय ये करें कि गुलाब की अगरबत्ती जलाएं, शुभ अंक 2 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, कामकाज में जल्दबाजी से बचें, नई कारोबारी योजनाओं पर काम करेंगे, पारिवारिक माहौल खुशनुमा रहेगा, शत्रुओं से सतर्क रहें। उपाय ये करें कि लाल पेन से ह्रीम लिखकर जेब में रखें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। व्यापार के लिए कर्जा लेंगे, संतान से सुख प्राप्त होगा, धन लाभ से मन खुश रहेगा, दाम्पत्य में विवाद के योग हैं, घरेलू काम में भागदौड़ करनी पड़ेगी। उपाय ये करें कि किसी बूढ़े व्यक्ति को गुणदान करें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। कारोबारी लाभ के योग हैं, घरेलू काम में सहयोग मिलेगा, कार्यक्षेत्र में वृद्धि होगी, भाषा पर काबू रखें, दाम्पत्य संबंध सुधरेंगे, सेहत के प्रति सतर्क रहें। उपाय ये करें कि पूर्वमुखी होकर दैनिक पूजा पाठ करें। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। नई घरेलू जिम्मेदारी मिलेगी, निवेश से लाभ के योग हैं, पारिवारिक समस्या से कुछ परेशान रहेंगे, कार्यक्षेत्र में सम्मान मिलेगा, रचनात्मक काम भी जो है वो सफल रहेंगे। उपाय ये करें कि चुटकी भर रोली जो है वो जल प्रवाह करें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। घरेलू काम समय पर निपटेंगे, सामाजिक काम में मन लगेगा, संपत्ति प्राप्ति के योग हैं, नई व्यापारिक योजनाओं को लागू करेंगे, धर्म कर्म में रुचि लेंगे। उपाय ये करें कि किसी गरीब महिला को सूजी दान करें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। लोगों के संपर्क से लाभ होगा, व्यापार में अच्छे मौके मिलेंगे, संपत्ति खरीदने के योग हैं, कारोबारी यात्रा से लाभ होगा, संतान से कोई खुशखबरी मिलेगी। उपाय ये करें कि लाल मिर्ची पाउडर पानी में बहा दें। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो हर काम में आपको सफलता दिलवाएगा। देखिए खास दिन है, रविवार का दिन है, आषाढ़ महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है। अष्टमी तिथि का संबंध देवी दुर्गा से माना जाता है। सात बसात में सर्वार्थ सिद्धि योग भी है। ऐसे में क्या करें, देवी दुर्गा के कनक स्वरूप यानी कि कनक दुर्गा का पूजन करें। वो दुर्गा जिनका रंग पीला होता है, सुनहरी रंग होता है, उन्हें कनक दुर्गा कहते हैं। तो हर काम में सफलता के लिए देवी कनक दुर्गा का पूजन करें और देवी कनक दुर्गा पर शहद चढ़ाकर उसका सेवन कर लें। और पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम पीताम्बर धाराय नमः, यानी कि पीले कपड़े पहनने वाली ओम पीताम्बर धाराय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, हर काम में निश्चित सफलता मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।